दोस्तों, अगर आप भी परेशान हैं अपने पेट की कब्ज से, पेट की गैस से, पेट की अफारा से या फिर एसिडिटी से, इस वीडियो को आप पूरा देखना। तो आज ही इस नुस्खे को आप यूज करें और देखना आपको आज ही फ़ायदा मिलेगा। अगर आपको मुझ पर विश्वास हो, मेरी बातों पर ट्रस्ट हो, तो आप वीडियो को पूरा देखना और इस नुस्खे को आप यूज करना। आप खुद ही मुझे थैंक्स बोलोगे। ये जो मैं नुस्खा आपको बताने जा रही हूँ, ये नुस्खा देन देयर काम करता है। आपके पेट की गैस को, अफारा को जड़ से ख़त्म करेगा, कब्ज को भी ख़त्म करेगा, पेट को क्लीन करेगा। तो हमें करना क्या है, नुस्खा तैयार करने के लिए हमें लेना होगा ये पत्तियाँ। ये किसकी पत्तियाँ हैं दोस्तों? ये है पुदीने की पत्तियाँ। पुदीनों की पत्तियों में भरपूर मात्रा में एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं, जो कि हमारे पेट में जो गैस बनाते हैं उन बैक्टीरिया को ये ख़त्म करता है। साथ ही साथ कुपच को ख़त्म करता है, मेटाबॉलिज्म को बूस्ट करता है और पेट में जो खाया पिया होता है उसको ये पचाता है। तो हम क्या करेंगे, इन पुदीने की पत्तियों को अच्छे से तोड़ लेंगे। अच्छी अच्छी पत्तियां लेनी है हमें, एक भी सड़ी गली पत्ती नहीं लेनी है। दोस्तों, जो पुदीने की तासीर होती है, तासीर इसकी ठंडी होती है, तो आप घबराएं बिल्कुल नहीं। गर्मियों के मौसम में ये पेट को भी ठंडा करेगा और साथ ही साथ आपके पेट के कब्ज, गैस, अफारा इसको भी ख़त्म करेगा। तो यहाँ पे मैंने पत्तियों को तोड़ लिया है। अब इसे मैं 2-3 पानी में अच्छे से साफ कर लूँगी ताकि इसमें एक भी मिट्टी ना रहे। आप चाहें तो पत्तियों को तोड़ने के पहले ही इसे साफ कर सकते हैं पानी से। तो चलिए मैं इसे साफ कर लेती हूँ। दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, दोस्तों में शेयर कर देना। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को subscribe कर लेना और बेल आइकन को जरूर प्रेस करना। इससे होगा ये कि नई वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिलेगा सबसे पहले। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने पुदीने की पत्तियों को 2-3 पानी में साफ कर लिया है। दोस्तों, पुदीने की पत्तियों के बारे में तो आप सभी लोग जानते होंगे, आपके घर में जो बड़े बुजुर्ग हैं तो वो लोग भी जानते होंगे, तो उनसे आप पूछ लेना। ये बिल्कुल भी नुकसान नहीं करेगा। अब हमें करना क्या है, उन पुदीनों की पत्तियों को हमें बना लेना है पेस्ट। तो आप चाहें तो मिक्सी के जार में डाल करके इसका एक बारीक पेस्ट बना लीजिए या फिर इस तरीके से इसको कुचल लीजिए, यानी कि कूट लीजिए। तो चलिए मैं इसे इमाम दस्ते में कूट लेती हूँ। बिल्कुल देसी तरीका आपको बताती हूँ, इसमें कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है, कोई केमिकल्स नहीं है जो कि आपको नुकसान करे, ठीक है ना। तो आपको कभी भी पेट में गैस बने या कब्ज अफारा की प्रॉब्लम हो दोस्तों, इस नुस्खे को यूज करिए, आपकी गैस कब्ज बिल्कुल सही हो जाएगी। आपको कोई भी अंग्रेजी दवाइयाँ लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप देख सकते हैं मैंने इसका यहाँ पे पेस्ट बना लिया है। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा एक चम्मच पानी भी डाल सकते हैं ताकि इसका एक बारीक पेस्ट बन जाए। तो मैंने इसे अच्छे से कुचल लिया है। अब कुचलने के बाद में हमें इसका करना क्या है, इसको हमें डाल देना है एक गिलास में। आप देख सकते हैं मैंने पूरा एक चम्मच इस यानी कि पुदीने के पेस्ट को ले लिया है और अब इस गिलास में हम इसे डाल देंगे। अब इसके बाद में हमें क्या करना है, इसमें डाल देना है पानी। पानी हमें इसमें नॉर्मल डालना है, फ्रिज का ठंडा वगैरह पानी ना लें आप, नॉर्मल पानी लें रूम टेम्परेचर का। और इसमें मैंने पूरा पानी भर दिया है एक गिलास। अब इसके बाद में हम क्या करेंगे, इसको करीबन पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे। इसे हमें पाँच मिनट के लिए छोड़ देना है ताकि जो पुदीने की पत्तियों का पोषक तत्व है ये सारा पानी में आ जाए, ठीक है ना। इस नुस्खे को जो मैं आपको बता रही हूँ, इस नुस्खे को आप बच्चों को भी दे सकते हैं। जो छोटे-छोटे बच्चे होते हैं, एक साल के, दो साल के, छः महीने के, उनको भी आप दे सकते हैं। क्योंकि उनको दे सकते हैं क्यों, उनका कभी पेट दर्द होता है, उनके अफारा हो जाता है, गैस की प्रॉब्लम हो जाती है, तो आप लोग क्या करते हैं, डॉक्टर के पास जाते हैं। नहीं, ये देसी नुस्खा यूज करिए, इसमें कोई भी केमिकल नहीं है, कुछ भी नुकसान नहीं करेगा। तो आप देख सकते हैं पाँच मिनट हो चुका है। अब पाँच मिनट के बाद में आपको करना क्या है, इसको छान लेना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने पानी को अच्छे से छान लिया है और आप कलर भी देख सकते हैं, इसका पुदीना का सारा अर्क इस पानी में आ चुका है। अब हमें करना क्या है, अब हमें इसका एक पाउडर तैयार करना है। पाउडर तैयार करने के लिए हमें लेना होगा जीरा। तो यहाँ पे मैंने दो छोटे चम्मच जीरा ले लिया है और अब मैं लूँगी दूसरी सामग्री हींग। ये देखिए मैंने हींग ले ली है चौथाई चम्मच, यानी कि आधा टी स्पून मैंने हींग डाल दिया है। अब इसके बाद में हम इसमें डालेंगे एक चम्मच अजवाइन। ये देखिए एक छोटा चम्मच आपको अजवाइन लेना है। यहाँ पे देखिए मैंने एक चम्मच अजवाइन लिया, थोड़ा हम इसमें और डाल देंगे। दोस्तों आप चाहें तो अजवाइन को स्किप भी कर सकते हैं, अगर आपको अजवाइन से एलर्जी है या आपको अजवाइन गर्म करे तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन जिस तरीके से मैं आपको बता रही हूँ उस तरीके से आपको कुछ भी गर्म नहीं करेगा और कुछ भी नुकसान नहीं करेगा। तो इस तरीके से तीनों सामग्री लेकर के इसको भून लीजिए। इसको आपको ब्राउन होने तक भून लेना है धीमी आंच पर। और अब इसके बाद में ये देखिए भून चुका है, इसे मैंने अच्छे से रोस्ट कर लिया है। अब इसे मिक्सी के जार में डाल करके इसका एक फाइन पाउडर बनाना है। दोस्तों हंड्रेड परसेंट काम करने वाला ये मेरा नुस्खा है, आप ट्राई ज़रूर करिएगा। तो ये देखिए पाउडर मैंने इसका बना लिया है और इस पाउडर को मैंने कटोरी में कर लिया है। तो इस तरीके से आप पाउडर बना करके किसी भी एयर टाइट डिब्बी में भर करके रख लीजिए और आराम से इसे यूज करिए, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है। तो अब हमें इस पाउडर का करना क्या है, हमें इस पाउडर को कैसे यूज करना है वो भी मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले हम इस पानी में, पुदीने के पानी में हम डालेंगे लेमन यानी कि नींबू। नींबू क्या करता है, हमारे पेट को क्लीन करता है, पेट की सारी गंदगी को बाहर निकालेगा ये नींबू यानी कि लेमन जूस। क्योंकि दोस्तों इसमें भरपूर मात्रा में साइट्रिक एसिड होता है और साथ ही साथ बैक्टीरिया को ये ख़त्म करता है, जो बैक्टीरिया जो गैस बनाते हैं, जो कब्ज बनाते हैं, ठीक है ना, पेट में सड़न पैदा करते हैं, उन बैक्टीरिया को ये ख़त्म करेगा और साथ ही साथ आपके खाना को भी पचाएगा और बाहर निकालेगा।
अब इसके बाद में यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने एक चम्मच लेमन जूस डाल दिया है और इसके बाद में इसमें हमें डालना है यही पाउडर जो हमने यहाँ पे हींग, जीरा, अजवाइन का पाउडर बनाया है, ये हमें इसमें डालना है। तो इसका पाउडर हमें कितना डालना है, मात्र आधा छोटा चम्मच, इससे ज़्यादा बिल्कुल नहीं, आधा छोटा चम्मच आप इसमें पाउडर डालिएगा और अच्छे से मिक्स करिएगा। अब ये जो नुस्खा है आपका बनकर के बिल्कुल तैयार हो चुका है। आप इस नुस्खे को किसी भी उम्र के लोगों को दे सकते हैं, बच्चों से लेकर जवान को, जवान से लेकर के बूढ़ों तक को, कोई भी इस नुस्खे को यूज कर सकता है, क्योंकि दोस्तों इसमें कोई भी केमिकल नहीं है, कुछ भी नहीं है। ये सारी चीज़ें खाने वाली चीज़ों से ये नुस्खा तैयार है और इसे हम रोज़ यूज करते हैं अपने खाने में, ठीक है ना। तो ये आपके पेट में अगर जलन भी होती है ना तो जलन को भी ये शांत करेगा, ठंडक पहुंचाएगा, पेट की गंदगी को भी बाहर निकालेगा, आपके पेट में जो कब्ज हो गया है, अफारा हो गया है, उसको ये ख़त्म करेगा। गैस को तो ये मात्र पाँच मिनट में ख़त्म करेगा। आप ऐसे समझिए जैसे कि आप पाँच मिनट इसको पियेंगे तो पाँच मिनट में आपको इसका पूरा फ़ायदा मिलेगा। आप देखना आपको अपना पेट बिल्कुल खाली लगेगा जब इसको पीने के बाद में, ऐसा लगेगा जैसे कि हमारा जो पेट है बिल्कुल सौ ग्राम को हो चुका है, यानी खाली हो चुका है। दोस्तों विश्वास करना, मैं जो बता रही हूँ उस पर विश्वास करना और इस नुस्खे को मेरे बताए अनुसार आप यूज जरूर करना। आप खुद ही मुझे थैंक्स बोलोगे, धन्यवाद बोलोगे। तो यहाँ पे ये नुस्खा बनकर के तैयार हो गया है। अब आपको इस नुस्खे को पीना कब है दोस्तों, इस नुस्खे को आपको लेना होगा सुबह और शाम, सुबह नाश्ते के बाद और शाम को भी कुछ खा लीजिए, उसके बाद में आपको लेना है। तो सुबह शाम दोनों टाइम इस नुस्खे को आपको पी जाना है। आप इसे धीरे धीरे सिप सिप करके पीजिएगा, धीरे धीरे, जैसे कि आप चाय कॉफ़ी पीते हैं उस तरीके से इसे पीजिएगा। और हाँ, अगर आप इसमें काला नमक भी मिलाना चाहते हैं तो वो भी आप इसमें डाल सकते हैं, काला नमक या फिर सेंधा नमक वो भी डाल सकते हैं। तो मैं कह रही थी आपको सुबह शाम पीना है, इसे लगातार आपको पाँच से छः दिन तक इसका सेवन करना है और आप खुद ही मुझे थैंक्स बोलोगे। आप देखना आपको पूरा फ़ायदा मिलेगा। जब आप सुबह फ्रेश होने जाया करेंगे तो आपका पेट बिल्कुल क्लीन हो जाएगा, पेट की गैस बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी, अफारा ख़त्म हो जाएगा और आपका पेट बिल्कुल स्वस्थ हो जाएगा। गैस की प्रॉब्लम ख़त्म, कब्ज की प्रॉब्लम ख़त्म, अफारा की प्रॉब्लम ख़त्म। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक और इस वीडियो को दोस्तों में शेयर कर देना। दोस्तों इस नुस्खे को आपको हंड्रेड वन परसेंट आराम मिलेगा।